हेलो दोस्तों, मैं Rishabh Chatterjee and welcome to EdYoda's Hindi YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Skill Test के बारे में। Skill Test होता क्या है and types of skill test. तो वीडियो को पूरा देखिए, अगर यूजफुल लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। एंड अगर आप हमारे 100% assured Job Opportunity Program के बारे में जानना चाहते हैं तो Website लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा एंड इसके बारे में मैं और डिटेल में बात करूंगा at the end of the video, so stay tuned. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कंपनीज नॉर्मली क्या रहता है कि आपका हार्ड स्किल्स देखती है और आपका सॉफ्ट स्किल्स देखती है जो भी आप रेज्यूमे पे मेंशन करते हैं। बट उसे छोड़कर एक और टेस्ट लेती है कंपनी जिसे बोलती है Skill Test या skill assessment test. इससे कंपनी को पता चलता है कि आपका जो एक्स्ट्रा स्किल्स रिक्वायरमेंट है जॉब के लिए वो आपके पास उसका स्किल है कि नहीं। तो बेसिकली जब आप Skill Test लेते हैं तो कंपनी को पता चलता है कि आप उस पर्टिकुलर जॉब के लिए फिट है कि नहीं। तो जब भी आप कोई भी कंपनी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो it's best कि आप Skill Test के लिए प्रिपेयर रहे। क्या क्या हो सकता है Skill Test में अगर आपको पता रहेगा तो आप अच्छे से Skill Test दे पाएंगे। तो चलिए देखते हैं Skill Test क्या क्या टाइप का होता है। फर्स्ट टाइप होता है हार्ड Skill Test. ये तो एकदम सिंपल है कि आप कोई भी टेक्निकल टाइप या ऐसे कोई जॉब के लिए अप्लाई करें जहां आप, आपके पास एक स्किल ऑलरेडी प्री रिक्वायरमेंट है, आपके पास वो स्किल होना चाहिए। तो कंपनी क्या करती है, ऐसा एक टेस्ट बनाती है जिसमें आपका टेस्ट कर पाए, मतलब आपको देख सके कि आपके पास वो वाला स्किल है कि नहीं। जैसे सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट रोल या इंजीनियरिंग टाइप ऑफ रोल, इस रोल्स में आपको उस टॉपिक रिलेटेड Skill Test देना पड़ेगा। सेकेंड टाइप है कॉग्निटिव स्किल्स टेस्ट। ठीक है, नॉर्मली कंपनी क्या कर सकती है कि आपको एक्सपेक्टेड सिचुएशन में आपका क्या रिएक्शन रहेगा वो तो टेस्ट कर सकती है, बट इस स्किल में क्या करती है कंपनी, अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन में कुछ अलग टाइप ऑफ सिचुएशन में आपका थिंकिंग कैसा रहेगा उसको टेस्ट करती है। तो बेसिकली आपका न्यूमेरिकल वर्बल टाइप रीजनिंग का टेस्ट होता है इस टाइप ऑफ Skill Test में। कभी कभी क्या रहता है, कभी गेम बेस्ड टेस्ट भी रहता है ताकि आपका ये स्किल को वो टेस्ट कर पाए कंपनी। थर्ड टाइप है पर्सनालिटी टेस्ट। ठीक है, इससे कंपनी को पता चलता है आपका पर्सनालिटी कैसा है एंड उस पर्टिकुलर जॉब के लिए आप फिट होते हैं कि नहीं। सपोज आप उतना बात नहीं करते, you are more introvert person and company को समवन चाहिए काउंसलर टाइप, काउंसलर रोल में, तो फिर आप ठीक फिट बैठते हैं। अगर कंपनी को चाहिए कोई ज्यादा बोल पाए, कस्टमर सपोर्ट या किसी से बात करना हो डायरेक्टली, तो कंपनी को चाहिए कि आप थोड़ा ज्यादा अगर बात कर पाएंगे, मतलब let's say client आता है तो वैसे टाइप ऑफ आपका पर्सनैलिटी टेस्ट करती है company. Fourth type of test रहता है कॉम्बिनेशन अप्रोच या कॉम्बिनेशन टेस्ट, जहां डिफरेंट डिफरेंट टाइप जो मैं टेस्ट आगे बताऊं उसको कंबाइन करके एक टेस्ट बनाती है ताकि आपका डिफरेंट एस्पेक्ट्स को कंपनी टेस्ट कर पाए। नॉर्मली क्या रहता है, ये टेस्ट थोड़ा ज्यादा बड़ा हो जाता है बट कंपनी को ज्यादा इंसाइट मिलता है कि आप उस जॉब के लिए फिट है कि नहीं। फिफ्थ टाइप ऑफ टेस्ट है साइकोमेट्रिक टेस्ट। अभी आपने सुना होगा कभी कभी स्किल्स में, मतलब Skill Test में ये एकदम एंड में कंपनीज देती है। इसमें बेसिकली कंपनी क्या टेस्ट करती है, आपके बारे में क्या जानना चाहती है। तो कंपनी जानना चाहती है आपके behavioural style and mental ability के बारे में। आप पर्टिकुलर अगर आप जो, जो भी जॉब पोजीशन ज्वाइन करेंगे तो आपका बिहेवियर कैसा रहेगा उसको टेस्ट आउट करना चाहती है कंपनी। नॉर्मली ये ओवरऑल ऑनलाइन टेस्ट ही मोस्टली रहता है एंड इसमें बहुत सारा डिटेल्स पता चलता है कंपनी को आपके बारे में एंड उसके बाद एनालाइज कर पाती है कंपनी कि आप उस जॉब के लिए फिट है कि नहीं। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने जाना Skill Test होता क्या है and five types of skill test. Hope करता हूं कि आपको वीडियो यूजफुल लगा एंड अगर आपको लगा तो एक लाइक जरूर कर देना। चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए एंड जरूर ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए जो जॉब्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो अभी हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं हमारे hundred percent assured job opportunity program के बारे में। तो ये है क्या? So based on the program that you decide, पहले हम आपको ट्रेन करते हैं एंड उसके बाद हम आपको कनेक्ट करते हैं टू our hiring partners, जहां आप सैलरी पैकेज एक्सपेक्ट कर सकते हैं between four to twelve lakhs per annum. अगर आप और डिटेल जानना चाहते हैं इस प्रोग्राम के बारे में तो website link and contact number आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Also follow us on Instagram at the rate EdYoda, E D Y O D A. आज के लिए इतना था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।